स्वागत है दोस्तों आपका एक बार फिर अपने इस YouTube channel में दीपा पांडे के साथ। साथियों, आज की इस जानकारी के माध्यम से हम आपको बताएंगे कि कैसे आप किसी भी school, चाहे वह प्राइवेट हो या गवर्नमेंट हो, उसकी मनमानी या मिसकंडक्ट के अगेंस्ट, चाहे वह admission, entrance exam, result, degree certificate से रिलेटेड हो या फिर वहाँ के स्टाफ मेंबर्स की सैलरी, सर्विस या पेंशन से रिलेटेड हो, कोई भी ऐसे मिसकंडक्ट की कंप्लेंट, Online Complaint आप school एजुकेशन डिपार्टमेंट या मिनिस्ट्री को कैसे कर सकते हैं, जिसका डेमो अभी आप अपनी कंप्यूटर या मोबाइल स्क्रीन पर देखेंगे। तो चलिए शुरू करते हैं। सबसे पहले तो आपको अपने ब्राउज़र के सर्च इंजन पर टाइप करना होगा P G portal dot government dot in. Link हम नीचे डिस्क्रिप्शन बॉक्स पे दे देंगे, आप वहां से भी डायरेक्ट इसे ओपन कर सकते हैं। उसके बाद आप अपने होम पेज पर जो ऑप्शन देख रहे हैं C P G R A M S, ये पी जी पोर्टल की ऑफिशियल वेबसाइट है, आप इस पर क्लिक करेंगे। क्लिक करने के बाद आपके सामने government of India ministry of personnel public grievance and pensions का यह ऑफिशियल वेब पेज ओपन होगा, जिस पर आपको सबसे पहले अपनी भाषा को यहाँ सेलेक्ट करना है, जिसके लिए आप इस ऑप्शन पर क्लिक करेंगे। ऑप्शन पर क्लिक करके आपको यहाँ दो ऑप्शन दिख रहे हैं, इंग्लिश या हिंदी। आप अपनी पसंद की भाषा यहाँ पर चूज़ कर सकते हैं। हम यहाँ इंग्लिश सेलेक्ट करते हैं। इंग्लिश सेलेक्ट करने के बाद हमें जो नेक्स्ट काम करना है वो ये है कि अगर हम इस पेज पर नए हैं, इस साइट पर नए हैं, तो सबसे पहले हम अपने आप को यहाँ रजिस्टर करेंगे। अगर हाँ, तो उसके लिए आप साइन इन के ऑप्शन पर क्लिक करेंगे सबसे पहले, और उसके बाद आपके पास ये स्क्रीन ओपन होगी, जहां आपको नीचे स्क्रॉल डाउन करने पर click here to sign up पर क्लिक करना है। अगर आप यहाँ पहले से रजिस्टर्ड हैं तो आप यहाँ डायरेक्ट लॉगिन कर सकते हैं। अगर आप नए हैं तो आप click here to sign up पर क्लिक करेंगे। क्लिक करने के बाद हमारे पास रजिस्ट्रेशन या साइन अप का ये फॉर्म ओपन होगा, जिसे हमें फिल करना है मैंडेटरी मार्क्स को। सबसे पहले हम यहाँ अपना नाम टाइप करेंगे। नाम टाइप करने के बाद नीचे हम अपना जेंडर सेलेक्ट करेंगे और उसके बाद हम यहाँ टाइप करेंगे अपना एड्रेस। एड्रेस, उसके बाद सब लोकेलिटी और लोकेलिटी जो वहाँ मार्क होगा आपको वह बता देना है। और उसके बाद हम यहाँ कंट्री अपनी यहाँ सेलेक्ट कर सकते हैं। यहाँ हमें ड्रॉप डाउन लिस्ट में कई ऑप्शंस दिखेंगे, हम उसके अकॉर्डिंग अपनी कंट्री सेलेक्ट कर सकते हैं। इंडिया सेलेक्ट किया। अब यहाँ हमें स्टेट सेलेक्ट करना है, इसके लिए भी हम अपनी ड्रॉप डाउन लिस्ट में से अपने सेलेक्ट कर लेंगे स्टेट को, और उसके बाद हमें सेलेक्ट करना है डिस्ट्रिक्ट।
आप इसे अपने अकॉर्डिंग फिल कीजिएगा। फिर हम अपने डिस्ट्रिक्ट का पिन कोड यहाँ एंटर करेंगे और फिर नीचे जो हमें भरना है वो है mobile number. Mobile number active होना चाहिए क्योंकि इसी पर हमारे कंसर्न मैसेज या फिर वेरिफिकेशन लिंक आएगा। नीचे फ़ोन नंबर ऑप्शनल है, आप भरना चाहें भर सकते हैं, नहीं तो नहीं भी। और उसके बाद हमें भरना है ईमेल एड्रेस, वो भी एक्टिव होना चाहिए क्योंकि उस पर ही हमारा वेरिफिकेशन लिंक या रजिस्ट्रेशन आईडी आएगी। और उसके नीचे हमें सेलेक्ट करना है कि हम एक्स सर्विसमैन है या नहीं। फिर हमें लास्ट में सेलेक्ट एंटर करना है यहाँ कैप्चा कोड जो हमें दिख रहा है। एंटर करने के बाद हम यहाँ सेव के बटन पर क्लिक करेंगे, जिसके बाद हमारे रजिस्टर्ड मोबाइल नंबर और ईमेल आईडी पर एक वेरिफिकेशन लिंक आएगा। हमें उसे ओपन करके वहाँ से अपनी यूज़र आईडी और पासवर्ड को जनरेट करना है। और उसके बाद हम अपने होम पेज पर आ जाएंगे और वहाँ पर साइन इन के ऑप्शन पर क्लिक करने के बाद हम लॉगिन के ऑप्शंस को फिल करेंगे। सबसे पहले यूज़र आईडी डालेंगे या ईमेल आईडी या मोबाइल नंबर, और उसके बाद अपना पासवर्ड एंटर करेंगे और उसके बाद हमें तीसरे नंबर पर एंटर करना है सिक्योरिटी कोड। सिक्योरिटी कोड जो हमें नीचे कैप्चा के रूप में दिख रहा है उस इमेज को आप यहाँ एंटर करेंगे। एंटर करने के बाद नीचे इस लॉगिन के ऑप्शन पर फिर हम क्लिक करेंगे। लॉगिन करने के बाद जब हम पेज को स्क्रॉल डाउन करेंगे तो हम यहाँ देखेंगे सबसे पहला ऑप्शन हमें दिख रहा है लॉन्च पब्लिक ग्रीवियंस, जिस पर हमें क्लिक करना है। क्लिक करने के बाद पेज को स्क्रॉल डाउन करेंगे तो हमें सबसे पहले दिख रही है इस पेज की टर्म्स एंड कंडीशन। उसमें हमें बताया गया है कि हम यहाँ आरटीआई मैटर्स, कोर्ट से रिलेटेड मैटर जो कोर्ट में पेंडिंग है, या रिलीजियस मैटर, या फिर कोई सजेशंस, या फिर गवर्नमेंट एम्प्लॉय से रिलेटेड कुछ जो कंडीशन है उसे यहाँ पढ़ लेंगे। इन मैटर्स से रिलेटेड हम यहाँ कंप्लेंट इसमें नहीं डाल सकते। इनको पढ़ने के बाद आप नीचे जो चेक बॉक्स है उस पर क्लिक करेंगे I agree वाले, और फिर सबमिट कर देंगे। सबमिट करने के बाद जब हम पेज को स्क्रॉल डाउन करेंगे तो हमारे पास कई मिनिस्ट्री और डिपार्टमेंट या स्टेट गवर्नमेंट के ऑप्शंस हमें दिखेंगे कि हम पोस्ट ऑफिस के खिलाफ भी यहाँ कंप्लेंट डाल सकते हैं। नीचे आप टेलीकम्युनिकेशन के खिलाफ, फिर banking, insurance, school education and literacy जिस पर हम आज वीडियो बनाएंगे, road transport and highways, health and family welfare, इस पर भी हम आगे एक वीडियो बनाएंगे, external affairs, petroleum and natural gas. और अगर इसके अलावा और कोई ऑप्शंस है यहाँ अवेलेबल नहीं है तो आप नीचे other ministry department state government के ऑप्शन पर अदर पर क्लिक कर सकते हैं। अब हम यहाँ school एजुकेशन को सिलेक्ट करेंगे।
सेलेक्ट करने के बाद हमारे पास जो पेज ओपन होगा, स्क्रॉल डाउन करने पर हमें दिखेगा एक ग्रीवेंस registration form जो बिल्कुल ही सिंपल है, इसको भरना। सबसे पहले तो आप नीचे यहाँ सेलेक्ट मेन कैटेगरी पर क्लिक करेंगे। क्लिक करने पर हमें कई ऑप्शंस यहाँ ड्रॉप डाउन लिस्ट में दिख रहे हैं। आप इनमें से अपने ऑप्शंस को जो रेलिवेंट ऑप्शन है उसे चूज़ कीजिएगा। सबसे पहला admission related, service matter, pension related, entrance exam या result related, degree certificate related, mid day meal से संबंधित, national award for teachers, national Bal Bhavan से related, national foundation for teachers, health and nutrition related, Samagra Shiksha, adult education या स्टैटिक्स अदर्स। अगर इसमें आपका कोई ऑप्शन नहीं है तो आप नीचे अदर मिसलेनियस पर क्लिक करके कंप्लेंट लॉग कर सकते हैं। हम यहाँ एडमिशन रिलेटेड प्रॉब्लम को सिलेक्ट करेंगे। उसके बाद हमें सेलेक्ट करना है नेक्स्ट लेवल कैटेगरी, जिसके लिए ड्रॉप डाउन लिस्ट में कई ऑप्शन मौजूद है। आप अपने अकॉर्डिंग ऑप्शन को चूज़ कर सकते हैं। C B S E, N C E R T, all schools board, matter relating to private schools. हम यहाँ matter relating to private schools select करेंगे और उसके बाद आपको यहाँ एंटर करना है अपने school का नाम। नाम एंटर करने के बाद नीचे आप ड्रॉप डाउन लिस्ट में से सेलेक्ट करेंगे अपना स्टेट या यूनियन टेरिटरी। और फिर सबसे महत्वपूर्ण आपको यहाँ बॉक्स में अपनी कंप्लेंट को टाइप करना है, जिसमें केवल 500 कैरेक्टर्स ही आप यूज़ कर सकते हैं। यहाँ आप अपनी कंप्लेंट को टाइप कीजिएगा और अगर पहले से ही टाइप है तो कॉपी पेस्ट कीजिएगा। फिर नीचे आप यहाँ अपनी कंप्लेंट से रिलेटिव कोई भी डॉक्यूमेंट पीडीएफ फाइल के रूप में 4 एमबी तक का यहाँ चूज़ फाइल में सिलेक्ट करके अटैच कर सकते हैं। अटैच करने के बाद आप यहाँ अपनी कंप्लेंट को सबमिट करने के लिए नेक्स्ट पर क्लिक कीजिएगा, जिसके बाद आप अपने फॉर्म का प्रीव्यू देखकर अंत में कैप्चा कोड भरकर सिक्योरिटी कोड भरने के बाद उसे सबमिट कर सकते हैं। साथ ही हम बता दें कि यहाँ आप सबमिट करने के बाद आपके रजिस्टर्ड मोबाइल नंबर या फिर ईमेल आईडी पर या दोनों पर और साथ ही स्क्रीन पर आपको यहाँ यूनिक रजिस्ट्रेशन आईडी जो आपकी कंप्लेंट की है वो आपको मिल जाएगी। उस आईडी का यूज़ करके आप अपनी कंप्लेंट के स्टेटस को ट्रैक भी कर सकते हैं, जिसके लिए आप अपने होम पेज पर वापस आइएगा और यहाँ क्लिक कीजिएगा। फिर आप व्यू स्टेटस पर क्लिक कीजिएगा। क्लिक करने के बाद आपके पास ये छोटा सा फॉर्म मिलेगा। आप इसे फिल करने के बाद अपनी स्टेटस को ट्रैक कर सकते हैं, जिसके लिए आप अपनी Complaint आईडी का रजिस्ट्रेशन नंबर यहाँ डालेंगे, उसके बाद आप अपनी ईमेल आईडी डालेंगे और फिर नीचे सिक्योरिटी कोड जो कैप्चा के रूप में दिख रहा है वो एंटर करेंगे। एंटर करने के बाद सबमिट करते ही आपकी स्क्रीन पर आपकी Complaint का स्टेटस आ जाएगा कि वह कौन सा डिपार्टमेंट तक पहुंच गई है और किस लेवल पर आपकी स्टे Complaint चल रही है। तो आशा है कि आज की हमारी ये जानकारी आपके काम ज़रूर आएगी। तो मिलते हैं फिर किसी नए टॉपिक के साथ, तब तक के लिए नमस्कार।